अल्टरनेट रोड दिया जाए। तो।
ये देखिए कितना यहाँ से पत्थर जो है कितने ज़ोर से गिर रहे हैं, काफ़ी ख़तरा यहाँ पे बन सकता है, तो आप देख सकते हैं। अ, मैं एक और बात इसमें ऐड करना चाहूँगा कि पिछले जो है कुछ टाइम लगभग महीना डेढ़ महीना पहले I think यहाँ पे जो है एक फॉरेस्ट के डिपार्टमेंट की तरफ से पहल की गई थी मैटिंग्स की। ये देखिए कितने ऊपर से पत्थर भी आ रहे हैं, तो बिल्कुल ठीक मैट्स जो डाले हुए हैं उन्होंने, वहाँ की हालत आप देखें, मैट ऐसा लग रहा है जैसे कि वो कूड़े की बोरी होती है, सेम वैसे ही जो मैटों की हालात हुई है। तो मैटों में एक और बात मैं यहाँ के लोगों से जो है मैंने जानी, यहाँ के जो मैक्सिमम लोगों से मैंने जानी कि मैटिंग में अक्सर कहा जाता है कि लोहे का इस्तेमाल होता है। Hello friends, welcome to my channel khand mithe log। तो दर्शकों, एक दफ़ा फिर से ढाई साल के बाद जो है मैं यहाँ पे हाजिर हुआ हूँ, जहाँ पे अक्सर कभी हमारी जो है दर्शकों से मुलाकातें हुआ करती थी। उस दौर से आज तक बदला कुछ नहीं है, सेम वही सिचुएशन है। तब भी ऊपर से आता था और आज भी हालत वही बनी हुई है। तो मैं अभी बता दूं कि मैं जो हूँ ब्लॉक गांधरी, डिस्ट्रिक्ट रामबन के ब्लॉक गांधरी में, जहाँ पे जो पस्सी वाला एरिया है वहाँ पे मैं मौजूद हूँ। तो अभी मैंने आपको पहले बताया कि ढाई साल पहले यहाँ पे एक बहुत बड़ी जो है पस्सी स्लाइड शुरू हुई थी। तो आज तक ढाई साल में जो है कई राज बदले, कई स्टेटों के जो है मुख्यमंत्री बदले, कई जो है कांग्रेस के जो है बीजेपी में गए और बीजेपी के कांग्रेस में गए, लेकिन इस पस्सी का हाल जू का तू बना हुआ है। बहुत कुछ बोला गया। मेरी बात जो है इस बारे में रविंद्र रैना जी से हुई, उसके अलावा जो अपोजिशन के जो अपनी पार्टी के, जो आम आदमी पार्टी के मैक्सिमम लोगों से जो है मेरी बात इसके बारे में हुआ करती थी। सबों ने जो है आश्वासन यही दिया था कि हम कार्य करेंगे, यहाँ पे हम ठीक करेंगे, लेकिन हालात देख सकते हैं आप जो कि तू जो है बने हुए हैं। अभी भी जो ऊपर से बहुत ज़ोर से पस्सी आ रही है। तो मैं जो मुसाफिर हैं यहाँ के आने जाने वाले हैं, जिनको नहीं पता है कि यहाँ पे स्लाइड आया, उनके लिए मैं बता दूं कि ये रात से यहाँ पे चल रहा था। तो उनसे मैं यही आग्रह करना चाहूँगा कि वो जो है फ़िलहाल इस रास्ते को छोड़ दे, क्योंकि जो रोड है बिल्कुल बंद हो चुका है और ऊपर से काफ़ी बड़े बड़े बोल्डर्स और पत्थर जो है आ रहे हैं। यहाँ से आप नज़र में दोहराएंगे तो ये नज़र में आप देखें कि यहाँ से जो है कंटिन्यू पत्थर ऊपर से आ रहे हैं। और ये जो है रोड की बात करूँ जो जो रामबन को जो है जोड़ता है ब्लॉक गांधरी से, तो उस रोड की हालात जो है बिल्कुल जैसे ढाई साल पहले थी वैसी ही बनी हुई है। ये देखिए जो है ऊपर से कंटिन्यू जो पत्थर आ रहे हैं गिरते ही आ रहे हैं। तो मैं एक बार फिर से यही अपने जो आम लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस जो है इस रास्ते को त्याग दे, बिल्कुल छोड़ दे अभी फ़िलहाल कुछ दिनों के लिए, क्योंकि यहाँ पे हाल जो है वैसा ही है जैसा ढाई साल पहले था। तो एक और बात इसमें मैं ऐड कर दूं आपको, अपने दर्शकों को, अपने व्यूवर्स को, कि कुछ दिन पहले जो ये देखिए कितना यहाँ से पत्थर जो है कितने ज़ोर से गिर रहे हैं, काफ़ी ख़तरा यहाँ पे बन सकता है, तो आप देख सकते हैं। आ, मैं एक और बात इसमें ऐड करना चाहूँगा कि पिछले जो है कुछ टाइम, लगभग महीना डेढ़ महीना पहले I think यहाँ पे जो है एक फॉरेस्ट की डिपार्टमेंट की तरफ से पहल की गई थी मैटिंग्स की। ये देखिए कितने ऊपर से पत्थर भी आ रहे हैं, तो बिल्कुल ठीक मैट्स जो डाले हुए हैं उन्होंने, वहाँ की हालत आप देखें, मैट ऐसा लग रहा है जैसे कि वो कूड़े की बोरी होती है, सेम वैसे ही जो मैटों की हालात हुई है। तो मैटों में एक और बात मैं यहाँ के लोगों से जो है मैंने जानी, यहाँ के जो मैक्सिमम लोगों से मैंने जानी कि मैटिंग में अक्सर कहा जाता है कि लोहे का इस्तेमाल होता है, लेकिन बड़ी अफसोस की बात है, बहुत शर्मिंदगी की बात है, क्या ब्लॉक गांधरी के लिए लोहा नहीं था? यहाँ पे लकड़ियों से काम चलाया गया। बहुत शर्म की बात है ये कि लकड़ियों से ही काम, लकड़ियाँ तो हमने सुना था कि पुराने ज़माने में आग जलाने के और घर बनाने के काम आती थी, लेकिन अब जो जंगलात का डिपार्टमेंट है वो मैटों के नीचे पस्सी रोक रहा है। मुबारक हो आप लोगों को कि आप मैटिंग के जो ज़रिए से नीचे से जो है लकड़ियाँ डाल रहे हैं। ऐसे तो आपका काम जो है काबिल तारीफ़ है, बहुत बढ़िया काम करते हैं आप लोग। जंगल पूरे जल गए हैं, बुरी हालत है, लोग जो है दरख्तों की तबाही मचा रहे हैं और यहाँ पे आपने जो है लकड़ियों का इस्तेमाल किया, बहुत शर्म की बात है ये। तो फ़िलहाल जो है लोगों से मैं यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो प्लीज़ इस रास्ते को छोड़ दें, क्योंकि ऊपर से कंटिन्यू जो है लैंडस्लाइड आ रहा है, आते ही जा रहा है। और तो मैं एक बात ये भी बता दूँ कि यहाँ पे जो है होने वाला कुछ नहीं है, बस मशीन से आठ दस दिनों में जो है वो रास्ता निकाल दिया जाएगा और उसके बाद फिर छोड़ दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ की जो लीडरशिप है उनकी भी ये थोड़ी मेहरबानी है। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही, दीजिए मुझे इजाज़त, आगे भी कोई अपडेट होगा तो मैं आपसे जो है ज़रूर शेयर करूँगा। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही, दीजिए मुझे इजाज़त, बहुत बहुत धन्यवाद।